कालाडूंगी से मौजूदा विधायक बंशीधर भगत पर एक बार फिर से पार्टी ने भरोसा जताया और उन्हें पार्टी का उम्मीदवार बनाया। बंशीधर भगत के उम्मीदवार बनने के बाद उनको बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। कालाडूंगी सीट से एक बार फिर से विधायक पद के प्रत्याशी बंशीधर भगत का कहना है कि पार्टी हाईकमान का वो धन्यवाद देते हैं।
मैं अपने प्रदेश पदाधिकारियों का और राष्ट्रीय पदाधिकारियों का धन्यवाद करता हूं, आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने मुझे दोबारा से अपना स्नेह प्यार देकर भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार बनाया है। मैं कोशिश करूंगा कि उनकी उम्मीदों में खरा उतरूं।
बीजेपी ने प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है। पिथौरागढ़ जिले के डीडीहाट विधानसभा से बिशन सिंह चुफाल को पार्टी ने फिर से टिकट दिया है। आपको बता दें कि इस सीट पर बीजेपी के बिशन सिंह चुफाल लगातार जीत दर्ज करते आए हैं।
तो जनता के बीच में मैं पहले जैसे 2 महीने पहले ही मैं जनता के बीच में गया था। मैंने कहा भाई इस बार मैंने क्या करना चाहिए, तो जनता की आवाज़ जो आई थी उन्होंने कहा भाई इस बार आपको चुनाव लड़ना भी है। मैंने कहा, उन्होंने कहा एक ही था कि भाई आप तो अभी क्रीज में आउट नहीं हुए हैं तो आपको छक्का मारना है, इसलिए क्षेत्र की जनता का, युवाओं का, सबका ये था। तो मैंने काम किया।
हरिद्वार की रानीपुर सीट पर पिछले 10 वर्षों से बीजेपी के आदेश चौहान को तीसरी बार मौका दिया गया है, जिसको लेकर स्थानीय लोगों में काफी उत्साह देखने को मिला। सुबह से ही उनके कार्यालय पर लोगों का तांता लगा हुआ है। सभी लोग उन्हें बधाई दे रहे हैं।
तीसरी बार हमारे आदेश चौहान जी विधायक बनेंगे और अब की बार जो विधायक बनेंगे उत्तराखंड के अंदर जो उन्होंने रानीपुर BHEL के अंदर विकास की गंगा बहाई, जो उनके अधूरे कार्य 10 साल के अंदर अभी रह गए वो पूरा करने का काम करेंगे।
गंगोलीहाट विधानसभा से बीजेपी ने पूर्व दर्जा राज्य मंत्री फकीर राम टमटा को प्रत्याशी घोषित किया है। प्रत्याशी घोषित होने के बाद फकीर राम टमटा का बीजेपी कार्यकर्ताओं ने फूल मालाओं के साथ जोरदार स्वागत किया। फकीर राम टमटा ने पार्टी आलाकमान का आभार भी जताया।
देखिए, आज मेरे राष्ट्रीय नेतृत्व और प्रदेश के नेतृत्व ने मुझ पर भरोसा जताया है और मुझे एक कैंडिडेट के रूप में मुझे टिकट दिया है और मेरी जिम्मेदारी बनती है पूरे विधानसभा में ईमानदारी से मैं इस विधानसभा को आगे बढ़ाऊं और इसमें चौमुखी विकास हो और ईमानदारी से मैं काम करूं।
जितने भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं उनकी आवाज़ सुनी और उन्होंने हमारे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ता, जमीन से जुड़े हुए कार्यकर्ता, जो एक हमारे पूर्व जिला पंचायत सदस्य भी रहे फकीराम टमटा जी को टिकट दिया। मैं राष्ट्रीय नेतृत्व जी और प्रदेश नेतृत्व को ये संदेश देना चाहता हूँ, जैसे आपने हर कार्यकर्ता की मन की बात सुनी, हर कार्यकर्ता फकीराम टमटा जी को विधायक बन के Dehradun भेजेंगे।
पिथौरागढ़ जिले की डीडीहाट विधानसभा सीट पर बीजेपी के कद्दावर नेता और कैबिनेट मंत्री बिशन सिंह चुफाल पिछले 25 सालों से लगातार विधायक बनते आ रहे हैं। 2022 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने उन्हें पांचवीं बार चुनावी मैदान में उतारा है। संभावना कि पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत भी डीडीहाट विधानसभा से चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। हालांकि बिशन सिंह चुफाल ने अभी से ही हरीश रावत पर हमले शुरू कर दिए।
देखो, कभी बार हरीश रावत जी एक बार चुनाव नहीं, कई बार चुनाव लड़ चुके हैं। हरिद्वार से भी लड़ चुके हैं, उधम सिंह नगर से भी लड़ चुके हैं, पिथौरागढ़ से भी चुनाव लड़ चुके हैं विधान जिले से। तो हरीश रावत जी कब क्या बोलेंगे, हरीश रावत जी तो आए, हमें तो उनका स्वागत आए ना चुनाव लड़ने के लिए, कौन मना कर रहा है? जनता जवाब देना तो जनता ने है, रिजल्ट तो जनता के हाथ में है, फैसला जनता के हाथ में है।
सबने एक स्वर से, एक मत से प्रस्ताव पारित किया है कि माननीय हरीश रावत जी डीडीहाट आएँ और यहाँ से हमारे क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करें। ये सब चीज़ें हम आठों दावेदारों ने सारे क्षेत्र में घूमने के बाद लोगों की जो जनभावना थी उसको दृष्टिगत रखते हुए और सारे डीडीहाट विधानसभा क्षेत्र के हमारे कांग्रेस के पदाधिकारी, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं, उन सब की भावनाओं को आदर करते हुए हमने माननीय हरीश रावत जी से आग्रह किया है, निवेदन किया है कि वो डीडीहाट आएँ और यहाँ से विधायक के रूप में नामांकन करें।
सर्व विकास पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एडवोकेट सुभाष भट्ट हरिद्वार के शिवालिक नगर पहुंचे, जहां उनका जोरदार स्वागत किया गया। इस दौरान शिवालिक नगर कार्यालय में बैठक हुई। राष्ट्रीय महासचिव सुनील नैनवाल ने कहा कि पिछले वर्षों में प्रदेश की जनता का ध्यान मूलभूत मुद्दों से हटाया जा रहा है। ऐसे में सर्व विकास पार्टी सभी को साथ लेकर उत्तराखंड को बेहतर बनाने का काम करेगी।
हमारी मेन मोटिव और हम उसी चीज़ को लेके चल रहे हैं, युवाओं को मजबूत करना। युवाओं को मजबूत करने का मकसद यह है कि घरों को मजबूत करना, उनको रोज़गार सृजन करना। एक युवा होने के नाते मैं भी एक CMA हूँ और मैं भी पेशे से वकील हूँ, तो लेकिन राजनीति में आने का मकसद ही ये था हमारा कि युवाओं को मजबूत करना। जो हमारे भाई, जो हमारे बहनें ऐसे रह गई हैं प्रदेश में, चाहे हम पहाड़ की बात करें, चाहे हम मैदानी इलाकों की बात करें, उन सबको ले जाके उन्हें एक ऐसा माहौल प्रदान करना जिससे कि वो अपने आप को मजबूत हों और अपने घरों को मजबूत कर सकें।
हम चाहते हैं कि हम सबसे पहले उत्तराखंड को यहाँ के संसाधनों को साथ लेकर इसको पहले समृद्ध बनाने के प्रयास करें और सारे युवाओं को जो पलायन की स्थिति पे हैं और पहाड़ों पे आजकल कुछ नहीं रह गया, ना कोई रोज़गार है, ना कोई वहाँ कंपनी है, ना कोई लोकल स्तर पर कोई उद्योग धंधे हैं। तो हम चाहते हैं कि जितने भी कृषि आधारित या IT sector के जितने भी काम हम कर सकें, इन्हीं विचारों को लेकर हम इस पार्टी को लाए हैं।
सर्व विकास पार्टी का जो मेन मोटिव है वो है सभी वर्ग के लोगों को एक साथ एकजुट करके भविष्य में एक अच्छा सुंदर उत्तराखंड बनाने की ओर अग्रसर होना। पिछले पूर्व के जितने भी वर्ष रहे हैं, जितनी भी सरकारें आ रही हैं, किसी भी सरकार ने किसी भी एजेंडे के साथ उत्तराखंड का विकास नहीं किया। हाँ, प्रत्येक विधायक ने या प्रत्येक सरकार ने अपना या अपने साथियों का विकास अवश्य किया, लेकिन हमारा उद्देश्य ये है कि जनता का विकास हो, उत्तराखंड के अंतिम व्यक्ति तक वो विकास की धारा पहुंचे जिसके लिए वो आज वंचित है।
लालकुआं के राजीव नगर बंगाली कॉलोनी स्थित सामुदायिक भवन की दीवार पर एक राजनीतिक पार्टी की लगी वॉल पेंटिंग आचार संहिता के नियमों का उल्लंघन कर रही है, जिसे हटाने में प्रशासन जुटा हुआ है। इस मामले के संज्ञान में आने के बाद उप जिलाधिकारी मनीष कुमार ने तत्काल संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए हैं।
आदर्श आचार संहिता प्रभावी होने के बाद सबसे पहले तीन प्रकार की कार्रवाई की जानी थी। जितने पब्लिक ऑफिस से उनसे 24 घंटे के अंदर प्रचार सामग्री हटाई जानी थी। 48 घंटे के अंदर जितने पब्लिक प्लेसेस हैं उनसे प्रचार सामग्री हटाई जानी थी और 72 घंटे के बाद जितने निजी संपत्तियों पर लगे हैं पोस्टर और उस निजी संपत्ति के मालिक से उनकी सहमति नहीं प्राप्त की गई हो तो वो हटाए जाने थे। प्रथम चरण के ये तीनों कार्य यहाँ पूरे कर लिए गए हैं। इसके बाद यदि किसी निजी संपत्ति पर, जैसा आप बता रहे हैं, आपके हिसाब से ऐसा प्रतीत होता है कि ये निजी संपत्ति पर लगे हैं, यदि किसी की निजी संपत्ति पर नया कुछ प्रचार सामग्री लगाया गया है या लिखा गया है तो उसके संबंध में उसकी जांच करा ली जाएगी। इसको फ्लाइंग स्क्वाड टीम है हमारी, अलग अलग टीम है, उनको टीम को भेज करके, और सहमति नहीं होगी तो उसको उसमें सुसंगत धाराओं में कार्रवाई की जाएगी।
उत्तराखंड में नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। हल्द्वानी में निर्वाचन अधिकारी ऋचा सिंह ने बताया कि नामांकन से संबंधित 5 से अधिक नामांकन पत्र दिए जा चुके हैं। वहीं 21 जनवरी से लेकर 28 जनवरी तक नामांकन जारी रहेंगे।
देखिए, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अभी लोग यहाँ से अपने नामांकन पत्र जो फॉर्म है वो लेकर जा रहे हैं, जिनको नामांकन पत्र दाखिल करना है। और अब तक 5 लोग यहाँ से लेकर जा चुके हैं और इसके लिए 11 से 3 जो समय है वो निर्धारित किया गया है, जिसमें आज 21 तारीख को, फिर 22-23 अवकाश है, फिर 24 और 25 को लिया जाएगा, फिर 26 को अवकाश है, फिर 27 और 28 इसमें 3 बजे तक लास्ट टाइम है नाम निर्देशन पत्र यहाँ पर जमा किए जाने हेतु।
विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पिथौरागढ़ विधानसभा सीट से पूर्व विधायक मयूख महर ने बतौर कांग्रेस प्रत्याशी अपना नामांकन करवाया। अपने समर्थकों के साथ नामांकन स्थल पर पहुंचे मयूख महर ने अपनी जीत का दावा करते हुए कहा कि पिथौरागढ़ के साथ ही पूरे प्रदेश में कांग्रेस की जीत होने वाली है।
आज मैंने इस चुनाव प्रक्रिया का जो पहले दिन है उसमें अपना नामांकन किया है और मुझे बहुत शुभ संकेत दिखाई दे रहे हैं इस चुनाव में कि कांग्रेस पार्टी विजयी होगी और आने वाले समय कांग्रेस की सरकार भी बनेगी।
14 फरवरी को इलेक्शन के अनुसार जो है प्रशासन निर्वाचन के हर स्टेज के लिए तैयार है। आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है और आज 2 नामांकन हुए हैं।
पौड़ी कलेक्ट्रेट के पुराने भवन पर 41 कोटद्वार विधानसभा के लिए बनाए गए नामांकन कक्ष में पहला नामांकन उत्तराखंड क्रांति दल डेमोक्रेटिक के प्रत्याशी रोहित डंडरियाल के द्वारा किया गया। प्रथम नामांकन होने के साथ ही जनपद की 6 विधानसभाओं के लिए स्थापित नामांकन कक्षों से 3 नामांकन पत्र भी प्रत्याशियों के द्वारा लिए गए।
कोटद्वार विधानसभा 41 के लिए मैंने अपना नामांकन आज भरा है। उत्तराखंड क्रांति दल डेमोक्रेटिक की तरफ से मेरे द्वारा नामांकन भरा गया है और जो मेरी रणनीति ये है कि सबसे पहले हम अपना नामांकन प्रॉपर वे से कराएंगे, तर्कसंगत जो है, उसके बाद हम अपनी चुनावी रणनीति पे चलेंगे आगे और उत्तराखंड के विकास के लिए अपनी भागीदारी कोटद्वार से करेंगे।
पिथौरागढ़ जिले में एक बार फिर से कोरोना संक्रमण ने विकराल रूप धारण कर लिया है। जिले में बीती रात को एक महिला की कोरोना संक्रमण से मौत हो गई। तीसरी लहर में जिले में पहली मौत है। जिले में बीते 24 घंटों के भीतर कोरोना के मरीजों ने 100 का आंकड़ा भी पार कर लिया।
कि हमारे ज़िले में जो है प्रथम डोज जो है 100% से ऊपर चली गई है और सेकेंड डोज हमारे यहाँ पे 89% हो चुकी है। और हमारे पास अभी एक्टिव केस जो है 463 केस है ज़िले में, और जिसमें से हमारे होम आइसोलेशन में 322 केसेस हैं और सभी की भली भांति पूर्णतया हमारे कंट्रोल रूम से निगरानी की जा रही है, उनकी देखभाल की जा रही है और उनके बारे में पूरी जानकारी ली जा रही है।
पिछले 24 घंटों में पुलिस ने हरिद्वार में तेजी से काम करते हुए जगह जगह पर चेकिंग अभियान चलाकर 11 लाख रुपए की धनराशि अलग अलग जगहों से प्राप्त की है। एसएसपी का कहना है कि विधानसभा चुनाव को लेकर पुलिस जगह जगह पर चेकिंग अभियान चला रही है।
विधानसभा 2022 चुनाव में धनबल के प्रयोग को रोकने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ india द्वारा निर्धारित मात्रा से अधिक कैश ले जाने पर पाबंदी लगाई गई है और इसी क्रम में विगत 24 घंटों में जनपद के 4 थानों रानीपुर, मंगलौर, कनखल और सिडकुल में कुल मिलाकर लगभग 11 लाख रुपए कैश की बरामदगी की गई है, जिसमें कि फिर पुलिस अग्रिम कार्रवाई कर रही है।